हेलो दोस्तों दोस्तों हमने law of tort में जनरल डिफेंसेस की वीडियोस बनाई थी। हमने Introduction से लेकर एक जनरल डिफेंस डिस्कस किया था जिसका नाम है Volenti non fit injuria. अगर आपने वो वीडियो हमारी नहीं देखी है और आप Volenti non fit injuria के बारे में जानना चाहते हो तो हमारा हम लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, हमारी वीडियो को जरूर देखना। और आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम कुछ और जनरल डिफेंसेस को डिस्कस करेंगे, जैसे कि Plaintiff हिमसेल्फ wrongdoer. तो वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक जरूर करें वीडियो को, और अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपके सब्सक्रिप्शन से हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है, हमें एक हौसला मिलता है कि हमारे साथ काफ़ी लोग जुड़ रहे जुड़ रहे हैं, और आपका कोई पैसा नहीं लगेगा सब्सक्राइब करने में, तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। और साथ ही साथ आपसे एक रिक्वेस्ट और करूँगा कि अगर आपको वीडियो में अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, लाइक करना ना भूलें वीडियो को, ये जरूर करें। और हमारा एक इंस्टाग्राम में law with twins के नाम से पेज भी है, तो हमारे Instagram page law with twins को जरूर फॉलो करें, उसमें हम डेली के डेली अपडेट वीडियोस डालते रहते हैं। तो आज दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं इसी के साथ। तो Plaintiff हिमसेल्फ wrongdoer का मतलब क्या है? जो Plaintiff हिमसेल्फ wrongdoer है ये भी एक जनरल डिफेंस है। आपको पता है जो जनरल डिफेंसेस होते हैं वो डिफेंडेंट लेता है, डिफेंडेंट अपने आप को डिफेंड करने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए जनरल डिफेंसेस लेता है। तो Plaintiff हिमसेल्फ wrongdoer का मतलब ये होता है कि अगर कोई भी व्यक्ति जो केस कर रहा है, जो प्लेंटिफ है, अगर वो खुद ही गलत है, खुद ही रॉन्गफुल है, खुद ही वो wrongdoer है और वो केस फाइल कर देता है, तो डिफेंडेंट जो है वो इस बात का डिफेंस ले सकता है कि केस करने वाला व्यक्ति खुद ही गलत है तो इसको क्या रेमेडी दी जाए, ये तो खुद ही रॉन्गफुल है। तो मतलब ये हुआ बोलने का कि if the plaintiff is himself wrongdoer और if the plaintiff done any act which is the wrongful act, then he can not take the compensation, he can not claim the any compensation from the defendant. अर्थात अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के ऊपर केस करता है लेकिन केस करने वाला व्यक्ति खुद ही गलत है, खुद ही wrongdoer है, तो उसको law of tort में कोई रेमेडी नहीं मिलेगी। और जो डिफेंडेंट है जिसके ऊपर केस किया गया है वो इस बात का डिफेंस ले सकता है कि केस करने वाला व्यक्ति खुद ही गलत है तो इसलिए इसको रेमेडी क्यों दी जाए, इसको क्यों रेमेडी दी जाए, और डिफेंडर जो है वो डिफेंस ले सकता है Plaintiff हिमसेल्फ wrongdoer का। मैं आपको एग्जाम्पल देके समझाता हूँ, आपको समझा देगा। मान लो एक ए है, एक बी है, ये दोनों जो व्यक्ति हैं ए और बी हैं। ए ने क्या किया, ए जो है वो बी के घर में एंटर कर गया बिना बी की परमिशन के, बी ने कोई परमिशन नहीं दी है। अर्थात A entering in the house of B without any permission, मतलब ए जो है वो ट्रेसपास कमिट कर रहा है, ए खुद ही wrongdoer है। जब ए ने एंट्री करी बी के हाउस में तो उसने देखा ए ने कि बी के घर में कुछ आ, सामान पड़ा था और वहाँ पे क्या था ना, ए को करंट लग गया, करंट में इलेक्ट्रिकल करंट लग गया और ए को काफ़ी इंजरी हो गई। जब करंट लगा तो ए ने बी के ऊपर केस कर दिया कि इसके घर में मुझे करंट लगा तो मुझे कंपनसेशन दिया जाए, मुझे मुआवजा दिया जाए, बी के घर में जो इलेक्ट्रिकल वायर थी उसकी वजह से मेरे को करंट लगा है, नुकसान पहुंचा है। इस केस में क्या था, जब ए ने केस किया ए प्लेंटिफ बन गया, बी के अगेंस्ट केस किया बी डिफेंडेंट बन गया। अब प्लेंटिफ ने डिफेंडेंट के ऊपर केस कर दिया। अब ए ने बोला कि मेरे को मुआवजा दिया जाए क्योंकि बी के घर में जो इलेक्ट्रिकल वायर थी उसकी वजह से मुझे नुकसान हुआ है, मुझे करंट लगा है और मुझे कंपनसेशन दिया जाए। तो जो बी है डिफेंडेंट वो डिफेंस ले सकता है कि Plaintiff हिमसेल्फ wrongdoer का, कि प्लेंटिफ तो खुद ही गलत था, खुद ही wrongdoer था, क्योंकि प्लेंटिफ ने मेरे घर में क्यों एंट्री की मेरी परमिशन के बिना, प्लेंटिफ क्यों मेरे घर में आया, मैंने तो बुलाया नहीं, क्या वो चोरी करने आया था, क्यों आया था, मतलब प्लेंटिफ जो है ए है वो हिमसेल्फ wrongdoer है, तो बी इस बात का डिफेंस ले सकता है। हाँ जी, तो Plaintiff हिमसेल्फ wrongdoer में हम एक केस लो डिस्कस कर सकते हैं, बर्ड वर्सेस होलब्रुक। ये इंग्लिश केस लो है। इसमें क्या हुआ था कि एक व्यक्ति ने अपने घर में कोई स्प्रिंग गन लगा रखी थी। स्प्रिंग गन क्यों लगा रखी थी? ताकि ट्रेसपासर घर ट्रेसपासर जो है घर में ना घुसें और उनसे घर को बचाने के लिए स्प्रिंग गन लगा रखी थी। तो हुआ क्या, एक व्यक्ति जो है वो डिफेंडर के घर में घुसता है, जो बर्ड है वो डिफेंडर जो होलब्रुक है ब्रुक है जिसके ऊपर केस किया है उसने, उसके घर में घुसता है और जो प्लेंटिफ या बर्ड है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान होता है स्प्रिंग गन की वजह से। तो वो केस फाइल कर देता है इसके ऊपर कि सर इसके घर में मुझे स्प्रिंग गन से काफ़ी लॉस हुआ, जिसकी वजह से मुझे इसलिए कंपनसेशन दिया जाए। तो कोर्ट ने इस केस में ये हेल्ड किया, कोर्ट की मर्जी है वो क्या हेल्ड करता है। कोर्ट ने ये हेल्ड किया कि ठीक है, बिल्कुल सही बात है कि जो प्लेंटिफ है उसको नुकसान हुआ है स्प्रिंग गन से और डिफेंडेंट को कंपनसेशन देना पड़ेगा। क्योंकि रीज़न ये दिया कोर्ट ने कि ठीक है आपके घर में आपने ट्रेसपासर से बचने के लिए स्प्रिंग गन लगाई थी, पर स्प्रिंग गन जो है वो डेंजरस होती है, ये एक किस्म से जैसे गन होती है, पिस्टल होती है, उस तरह से होती है, इससे बंदा मर भी सकता है। तो आप अपने अपना बचाव करने के लिए, अपने घर को चोरी से बचाने के लिए कोई बम नहीं लगा सकते या कोई गन नहीं लगा सकते कि आप बंदों को जान से मार दो। ठीक है, आप अपने घर में फेंसिंग कर दो, आप अपने घर के जो चार दीवारी है उसके ऊपर कुछ वो जो लगाते हैं शीशे वाले, हाथ कट जाए वैसा लगा दो, चल पड़ता है। पर अपने आप को बचाने के लिए आप स्प्रिंग गन नहीं लगा सकते सकते जिससे कि किसी की जान भी जा सकती है। तो कोर्ट ने इस केस में क्या किया, डिफेंडेंट को लाइबल किया और डिफेंडेंट को डिफेंस नहीं दिया। डिफेंडेंट ने डिफेंस लिया Plaintiff हिमसेल्फ wrongdoer का, कि जो प्लेंटिफ है वो तो खुद ही मेरे घर में घुसा था, ट्रेसपासर था, ये डिफेंस लिया। पर कोर्ट ने ये बोला कि आपको डिफेंस नहीं मिल सकता क्योंकि आपने जो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए स्प्रिंग गन लगाई थी वो बहुत डेंजरस नेचर की थी और उससे बंदा ही मर सकता है। तो आप अपने आप को बचाओ, ठीक है, आप और कोई आ, आ, कोई हेल्प ले सकते हो और कोई सुविधा ले सकते हो, पर आप अपने आप को स्प्रिंग गन लेकर अपने आप बचाव नहीं कर सकते, ट्रेसपासर से अपने घर को नहीं बचा सकते। तो ये केस आपने मेंशन कर लेना, Bird versus Holbrook. In this case plaintiff was held, sorry defendant defendant was held liable and defendant was directed by the court to give the compensation to the plaintiff. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। Keep watching us, keep subscribing our channel. Thank you so much. मिलते हैं नई वीडियो में।